हेलो जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Wish you all a very warm welcome to this wonderful session. मैं आपका अपना Dr Sachin Kapur एक बार फिर से आपके सामने हूं जी, अपने वादे के अनुसार, अपने प्रॉमिस के अनुसार एक और बेहतरीन सेशन लेकर के। स्क्रीन पे मैं देख रहा था अभी बहुत सारे राजा बेटा एंड रानी बेटियां जुड़ चुके हैं जी मेरे साथ। चंद्र प्रकाश उपाध्याय, वैशाली, डॉक्टर अहमद रजा, नितेश, शिवम, वंडरफुल, आनंद चौहान, अशोक, ध्रुव, सबका तहे दिल से स्वागत है जी इस सेशन में। और आपके प्यारे प्यारे लाइक्स हो जाने चाहिए। MBBS First Year की पढ़ाई हम करने जा रहे हैं। इससे पहले मैं एक लेक्चर आपके साथ ले चुका हूं, प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि सिलेबस क्या है MBBS First Year का। एनाटमी है, Physiology है, बायोकेमिस्ट्री पढ़नी है हमने, न्यूरो एनाटमी, हिस्टोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी। अपने वादे के अनुसार मैं ये सारे सब्जेक्ट्स आपको अपने इस चैनल पे करवाऊंगा। आपसे मुझे एक प्रॉमिस चाहिए कि आप रेगुलरिटी बनाए रखेंगे और डेडिकेशन रहेंगे। डेडिकेशन रखना बड़ा जरूरी है किसी भी चीज में, ठीक है जी। नीट का रिजल्ट जो है डिले हुआ 2021 की अगर हम बात करें, सन 2021 में नीट का रिजल्ट डिले होता रहा, एग्जाम डिले हुआ कोविड के कारण, बहुत सारी समस्याएं हुई। 2022 चल रहा है इस समय, जनवरी की आज 24 तारीख है, 24 जैन 2022। काउंसलिंग चल रही है जी, अभी तक भी बच्चों को मेडिकल कॉलेजेस में फाइनली एडमिशन नहीं मिला, तो टेंशन बच्चों को इस बात की है कि भाई पढ़ाई कब शुरू होगी हमारी, कब सेशन शुरू होगा जाकर के और कब सेशन कंप्लीट होगा। प्लीज़ आप टेंशन मत लीजिए, अगर आपके अंदर पढ़ने का जज्बा है, अगर आप वाकई में ही कुछ करना चाहते हैं, सो ये चैनल आपके लिए है जी, ठीक है। आप पढ़ने की नीयत से जुड़िए मेरे साथ, I am always there to guide you. Total lectures आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं इस चैनल पे, you don't have to pay anything, right जी। चलिए, सो अक्षय ठाकुर जी कैसे हो? One of my favourite students Akshay, great जी। चलो तो फिर एक काम और कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ अगर आप शेयर कर पाएं तो शेयर जरूर कर दीजिएगा एंड लाइक जरूर कीजिएगा। ओके चलो अब इत्मीनान से हम अपनी पढ़ाई शुरू करते हैं। फर्स्ट ईयर में Physiology में एक मेन टॉपिक आपका रहता है, सबसे पहला चैप्टर जो है that is general physiology.
जिसमें मेन टॉपिक सबसे पहला है Homeostasis. सो आज हम Homeostasis टॉपिक का लेक्चर वन ले रहे हैं। इसका लेक्चर टू भी होगा आगे, जिसमें मैं आपको क्वेश्चंस भी करवाऊंगा, multiple choice questions, short answer type questions, fill in the blanks, diagram based questions या image based questions, essay type questions. अलग अलग यूनिवर्सिटीज में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक में से, वो भी हम करेंगे। ठीक है जी। तो Homeostasis का पहला लेक्चर आज हम आपके साथ शुरू करने जा रहे हैं। फिर से आपको अपने बारे में बता दूं, मैं आपका अपना doctor Sachin Kapoor with more than 23 years of teaching experience. हजारों लाखों बच्चे मुझसे पढ़ के अपनी मेहनत और अपने चाहने वालों की दुआओं की वजह से आज एक बेहतरीन मुकाम पे हैं, and I expect the same for you people also. आप में से जो भी लोग मुझसे सोशल मीडिया पे जुड़ना चाहते हैं, आप Instagram पे मुझसे जुड़ सकते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जी at the rate Sachin dot Kapoor मेरा व्हाट्सएप नंबर है जी, आप ये व्हाट्सएप नंबर देख लीजिए। आप यहाँ पे व्हाट्सएप मैसेज मुझे कर सकते हैं PDF के लिए, स्टडी मटेरियल के लिए। टेलीग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। सो, ये सारे सोशल मीडिया के हैंडल्स कह लीजिए या आईडीज कह लीजिए आपके सामने हैं। चलिए जी, शुरुआत करते हैं पहले टॉपिक की, that is Homeostasis. एक बात मैं आपको ज़रूर बता दूं कि थोड़ा सा गंभीर आपको होना पड़ेगा। अब आप मैच्योर हो चुके हैं, अब आप कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, अब आप स्कूल स्टूडेंट्स नहीं हैं, तो एक certain level of maturity is expected from you people, right? Now let's understand what is homeostasis. आप जानते हैं Homeostasis इन जनरल मतलब है maintenance of nearly constant internal environment. कोई भी ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे वो यूनिसेलुलर है चाहे वो मल्टीसेलुलर है, वो अपने शरीर का इंटरनल एनवायरनमेंट नियरली कांस्टेंट बना के रखना चाहता है। अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो वो जिंदा नहीं रह पाएगा। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात कर लीजिए, चाहे आप हायर ऑर्गेनिजम्स की बात करिए, whether fishes, amphibians, reptiles, birds, mammals, homeostasis सब में ही है। हम Human Physiology पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पे, सो मेनली हम फोकस अपना Human Physiology में ह्यूमंस पे ही रखेंगे। एग्रीड, राइट जी? तस्वीर में आप क्या देख पा रहे हैं? आपको दिख रहा है कि एक शख्स है जी जो पानी पी रहे हैं और दूसरा आपको दिख रहा है कि उन्हें पसीना आ रहा है। सो, क्या दिखाया गया है यहां पे? आपको यह दिखाया गया है कि हमारी बॉडी के पास ये मैकेनिज्म है कि शरीर का तापमान अगर बढ़ रहा है तो उस तापमान को कम कैसे करना है, राइट जी। अगर ठंड लग रही है बहुत ज्यादा, शिवरिंग होगी, shivering thermogenesis, skeletal muscles involuntarily contract करेंगे तो हीट जनरेट होगी। हमें प्यास लगती है, हम पानी पीते हैं, बहुत ज्यादा पानी पी लेंगे, यूरिन डाइल्यूट हो जाएगा, है ना। तो this mechanism where your body maintains the constant internal environment, nearly constant, पूरी तरह से एकदम से वो स्टेबल नहीं हो जाएगा, है ना, फ्लक्चुएट करेगा। ध्यान दीजिएगा इस चीज को। So your body maintains nearly constant internal environment, चाहे वो ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन को लेके हो, चाहे वो आपके ब्लड प्रेशर को लेकर के हो, चाहे वो पीएच को लेकर के हो, चाहे टेम्परेचर को लेकर के हो, human body nearly constant internal environment बना के रखना चाहती है। ठीक है जी। अगर हम हिस्ट्री देखें, शुरुआत देखें इस बात की, फ्रेंच फिजियोलॉजिस्ट क्लाउड बर्नार्ड, नाम ध्यान रखिएगा, नाइनटीन्थ सेंचुरी की बात है, इन्होंने एडवोकेट किया था एक concept, stability of the internal environment. ये टर्म याद रखिएगा, that is milieu interior, spelling लिख लीजिएगा ध्यान से, माइल्यू इंटीरियर। ये किसको रेफर कर रहा है? इसका मतलब है इंटरनल एनवायरनमेंट जो है शरीर का, शरीर का इंटरनल एनवायरनमेंट क्या है? हमारी बॉडी किससे बनी है भाई? ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हैं हमारे शरीर में, है ना। सबसे ज्यादा सेल्स कौन से हैं? आरबीसीज हैं। हर सेल के बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है, जिसमें इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, ब्लड है, है ना, ब्लड में प्लाज्मा है। तो हर सेल का जो अपना एनवायरनमेंट है वो क्या है? उसका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। अब सेल के चारों तरफ जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, उस एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में हमेशा कोई ना कोई बदलाव होते रहेंगे, चाहे वो पीएच को लेकर के हों, चाहे वो ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन को लेके हों, चाहे वो कार्बन डाइऑक्साइड को लेके हों, चाहे आसपास जो ब्लड फ्लो कर रहा है उसके ब्लड प्रेशर की बात हो, टेम्परेचर की बात हो। तो सेल का एनवायरनमेंट क्या है? सेल का सराउंडिंग एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। हम सभी फ्लूइड्स का भी जिक्र करेंगे, ठीक है जी। तो सेल की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, चीजें उसमें एंटर करती हैं, चीजें उससे बाहर भी निकलती हैं, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, पैसिव ट्रांसपोर्ट, अलग-अलग तरह के ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म्स हैं। हर सेल जो है वो ये चाहता है कि वो अपने चारों तरफ का जो एनवायरनमेंट है और अपने अंदर का एनवायरनमेंट भी नियरली कांस्टेंट बना करके रखे। तो एक क्वेश्चन जो हमने यहां पे समझा कि सबसे पहले <coughs> माफ कीजिएगा, सबसे पहले जो है वो किसने ये कंसेप्ट दिया था Homeostasis का और इसका नाम क्या दिया था? That was milieu interior by Claude Bernard, right. Now Cannon, Walter Bradford Cannon, ये नाम आप ध्यान रखेंगे, जो कि एक अमेरिकन फिजियोलॉजिस्ट थे, राइट। इन्होंने ये टर्म दिया था that is Homeostasis 1929 में। तो एक और क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया कि organisms ability to keep a, देखो नियरली लिखा है, ध्यान रखिएगा, 100% कांस्टेंट नहीं हो जाएगा, नियरली कांस्टेंट रहेगा। Organisms ability to keep a nearly constant internal environment was termed as homeostasis by which scientist? Walter Bradford Cannon, American physiologist. Cannon explained the concept of maintenance of constancy in the internal environment.
अब आप देखिए, जब मैं कहूँ कांस्टेंट इंटरनल एनवायरनमेंट बना के रखना है तो मतलब क्या है? क्या एक बार कांस्टेंट कर लिया तो दोबारा नहीं बिगड़ेगा? बिल्कुल बिगड़ेगा। आप अपने हाथ की उंगली पे एक पेंसिल, अगर मैं कहूँ आप रखिए और उस पेंसिल को स्टेबल करके रखना है, ठीक है जी, तो अगर पेंसिल हल्की सी इधर हुई तो आप फिर से अपनी उंगली हिलाएँगे, तो that means constantly हमारी बॉडी में भी ये चीज होती रहती है। So the maintenance of relatively stable, definition याद रखिएगा, maintenance of relatively stable internal environment is termed as homeostasis. Homeo means similar. अच्छा ध्यान रखना, बड़ी खूबसूरती से इस टर्म का चुनाव किया गया। होमियो मींस सिमिलर, सिमिलर मिलता जुलता, ना कि 100% सेम, है ना, सिमिलर कहा गया, 100% सेम नहीं है। So homeo means similar and stasis means to stand और stay. So the maintenance of relatively stable internal environment is what is homeostasis. समझे आप बात? Homeostasis is often referred to as maintaining a dynamic equilibrium. ये बात ध्यान रखिएगा, ये इक्विलिब्रियम डायनेमिक है, ये एकदम से स्टेबल नहीं हो जाएगा। डायनेमिक का मतलब है एक्टिव है। सेल ने अपने चारों तरफ की ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन को डिटेक्ट करा, है ना, सेंसर्स ने उस चीज को डिटेक्ट करा, एक कंट्रोलर के पास मैसेज जाएगा, इफेक्टर के थ्रू वो चीज रेगुलेट होगी। सपोज कीजिए किसी कारण से आपका ब्लड प्रेशर बढ़ गया, है ना, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा है नॉर्मल से, है ना, नॉर्मल से ब्लड प्रेशर बढ़ा तो शरीर के बैरोरिसेप्टर्स जो हैं, बैरोरिसेप्टर्स ने उसे डिटेक्ट करा, बैरोरिसेप्टर्स ने मैसेज किसको भेजा? ब्रेन के मेडुला रीजन को। मेडुला में, ब्रेन के मेडुला रीजन में कार्डियो स्टिमुलेटरी, कार्डियो इनहिबिटरी एरियाज होते हैं। ब्रेन के मेडुला से वापस कमांड आएगी इफेक्टर ऑर्गन्स तक कि किस तरह से ब्लड प्रेशर को रेगुलराइज करना है, नॉर्मलाइज करना है। So the dynamic means active state and equilibrium means balanced. If the body loses homeostasis, अगर हमारा शरीर Homeostasis नहीं रखेगा तो क्या हो जाएगा? इलनेस, बीमारी हो जाएगी, इवन मृत्यु भी हो सकती है। Homeostasis बना के रखना जरूरी है। Homeostasis जब बिगड़ता है तभी तो डिजीज होती है। डिजीज क्या है? Homeostasis का बिगड़ जाना, ठीक है। So disease is often considered to be a state of disrupted homeostasis. This is important, याद रखिएगा। Disease is often considered to be a state of disrupted homeostasis. अब इसका मतलब ये नहीं है कि जब डिजीज हो जाएगी तो Homeostasis मैकेनिज्म ऑपरेट ही नहीं कर रहा, ऐसा नहीं है। शरीर में कोई एक होम्योस्टैटिक मैकेनिज्म नहीं है, बहुत सारे हैं।
फीडबैक मैकेनिज्म्स हैं, फीड फॉरवर्ड मैकेनिज्म है, पॉजिटिव फीडबैक है, नेगेटिव फीडबैक है। जब कोई इंसान बीमार है तो हमने कहा भाई एक सर्टन लेवल पे Homeostasis डिस्टर्ब्ड है, लेकिन उसी समय और बहुत सारे होम्योस्टैटिक मैकेनिज्म्स ऑपरेट भी कर रहे हैं। So even in presence of disease homeostatic mechanisms continue to operate and they maintain the vital functions. मान लीजिए आपको बुखार है, है ना, फीवर है। अब इसका मतलब ये तो नहीं कि फीवर में आपकी किडनीज ने काम करना बंद कर दिया, फीवर, फीवर के केस में पैनक्रियाज ने काम करना बंद कर दिए, या सांस लेना बंद कर दिया आपने, चल रहा है ना वो काम भी तो, ठीक है। आगे जाके आप पैथोफिजियोलॉजी भी पढ़ेंगे, अभी हम Physiology पढ़ रहे हैं, पैथोफिजियोलॉजी भी आप पढ़ेंगे। The field of pathophysiology explains how the various physiological processes are altered during disease or injury. Pathophysiology का मतलब है जब आप बीमार हैं किसी कारण से, डिजीज है या इंजरी है, शरीर का Homeostasis डिस्टर्ब्ड है, तो उन हालातों में भी किस प्रकार से शरीर कार्यरत है, उस बीमारी ने किस प्रकार से प्रभावित करा है आपकी Physiology को, that is pathophysiology. Clear है जी इतना? मुकुंद, सबरेश। अच्छा, जो मैंने डिजीज दिखाई है यहाँ पे आपको, वो चिकन पॉक्स दिखाया है। ये जो इमेज आप देख पा रहे हैं, chicken pox which is caused by a virus. तो अभी तक हम Homeostasis का मतलब समझे हैं, it is maintenance of the nearly constant internal environment, right. Claude Bernard ने बिगिनिंग में एडवोकेट किया था एक कंसेप्ट माइल्यू इंटीरियर, और वॉल्टर डी कैनन ने उसे क्या कहा था जी? Homeostasis, ठीक है। So it is kind of maintenance of balance in the body. अच्छा, किस चीज का बैलेंस बना के रखना जरूरी है शरीर को? Homeostasis किस चीज का बना के रखना जरूरी है? तापमान को लेके, टेम्परेचर को लेके। बाहर बहुत ज्यादा ठंड हो जाए तो हमारा शरीर ठंडा तो नहीं पड़ जाएगा ना। मान लीजिए जनवरी का महीना है, इस समय दिल्ली में बहुत ज्यादा ठंड है, दस डिग्री तापमान है, तो अगर मैं थर्मामीटर लगाऊं और अपना टेम्परेचर चेक करूं तो टेन डिग्री तो नहीं है ना। मेरे शरीर का तापमान जो है वो तो नॉर्मल है जितना होना चाहिए, है ना। अगर आप गर्म कपड़े नहीं पहनेंगे, गर्म जगह पे नहीं है, तो शिवरिंग में क्या होगा? थर्मोजेनेसिस, कांपेंगे, स्केलेटल मसल्स इनवॉलंटरीली कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि Homeostasis बना के रखना है। तो Homeostasis में टेम्परेचर एक चीज हम पढ़ेंगे, देन सोडियम का कंसंट्रेशन, क्लोराइड आयंस का कंसंट्रेशन, कार्बन डाइऑक्साइड का, ऑक्सीजन का, पोटेशियम का। क्या आप जानते हैं अगर हमारा तापमान जो नॉर्मल है इससे सात डिग्री ज्यादा हो जाए, अगर हमारा सेवन डिग्री सेल्सियस ज्यादा हो जाए नॉर्मल से, तो इंसान मर भी सकता है, राइट। फीवर जब हो जाता है, pyrexia, fever is pyrexia, increase in body temperature, normal से सेवन डिग्री ज्यादा हो जाने पे इंसान की मृत्यु भी हो सकती है। नॉर्मल पीएच कितना है? सेवन पॉइंट फोर। पीएच में हल्का सा ऑल्ट्रेशन हो जाना, राइट? पीएच हल्का सा भी, इवन अगर 0.5 का डिफरेंस भी आ जाए नॉर्मल से तो खतरनाक स्थितियां पैदा हो सकती हैं। तो शरीर के लिए ये बड़ा जरूरी है आयनिक कंसंट्रेशन या ऑस्मो रेगुलेशन बना के रखना। दो मेन कंसेप्ट्स पढ़ेंगे, thermo regulation, osmo regulation. So it is very important not only for humans but for every organism, right? अगर मैं तापमान की बात करूं, टेम्परेचर की, your body operates, your body operates within a narrow range of temperature, fluids and chemicals. बड़ा ही नैरो रेंज है, बड़ा ही हल्का सा है, 7.4 से हल्का फुल्का इधर उधर हुआ तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है जी। नाउ ये जो नॉर्मल रेंज है, this range of normality, normal range, this is called set point और set point range. Say for example, body's internal temperature should remain between 97 degree to 99 के करीब, है ना, फ़ारेनहाइट में, सेल्सियस में 36 से लेके 37.2 तक है। नॉर्मल टेम्परेचर इतना रहना चाहिए इस रेंज के बीच में, जो बॉडी का अपना तापमान है, ठीक है। अब बाहर चाहे कुछ भी हो, बाहर का टेम्परेचर बढ़े या घटे, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। अच्छा, do you know which is the temperature regulating centre in the body? Can you answer this question? Which is the thermostat of your body or which is the temperature regulating center of your body? Preeti, Amit, Jayan, बताओ बेटा, टेम्परेचर रेगुलेटिंग सेंटर कौन सा है? ये तो आपने क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में भी पढ़ा होगा। हमारे ब्रेन के तीन पार्ट्स हैं, fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain में सेरिब्रम है, है ना, डायनसेफेलॉन है। डायनसेफेलॉन का ही आपने एक पार्ट पढ़ा है, आशीष ने सही कहा है, hypothalamus. The temperature regulating center of the body is hypothalamus. Hypothalamus कैसे आपका टेम्परेचर बना के रखता है वो भी हम डिस्कस करेंगे, राइट हुसैन, मुस्ताक। जब किसी इंसान की मृत्यु हो जाती है तो हम कहते हैं ना लाश ठंडी पड़ जाती है। जब इंसान की मृत्यु हो गई, लाश ठंडी पड़ गई, brain stops functioning, hypothalamus stops functioning, शरीर का तापमान गिर जाता है। That is called algor mortis. You know what is algor mortis? Algor mortis is the fall in body temperature after death. लाश ठंडी पड़ जाती है। नाउ मैंने अभी आपसे कहा कि एक सेट पॉइंट होता है जहां पे एक डेफिनेट टेम्परेचर हमारा बना है। अगर तापमान की बात करें, ये जो सेट पॉइंट हम कह रहे हैं ना, सभी इंसानों में एक जैसा हो ये जरूरी नहीं होता। सेट पॉइंट का जो रेंज हमने लिखा है ये कैसे हमने फाइंड आउट करा, ये एक एवरेज वैल्यू है। Set point differs between different individuals, age के हिसाब से, जेंडर के हिसाब से, genetic factors, overall health, environment, इन सभी बातों के हिसाब से वो सेट पॉइंट जो है, वो जो रेंज है, वो भी अलग हो जाती है। There are no actual precise homeostatic conditions.
एक्चुअली प्रिसाइज होम्योस्टैटिक कंडीशन की भाई सभी ह्यूमंस में ऐसा होना चाहिए, ये जरूरी नहीं होता। Age, gender, genetic factor, overall health, environment के हिसाब से ये चीजें अलग हो जाती हैं। सो जो होम्योस्टैटिक वैल्यूज हैं, they are either based on average between large number of people और as a range including 95% और more of those people being sampled. मान लीजिए आप एक डॉक्टर हैं, आप एक साइंटिस्ट हैं, मैं आपसे कहता हूं कि देखिए कि ह्यूमंस में नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितना रहता है, तो आप कहेंगे सर हमने 1000, 2000, 5000 इंडियंस का बॉडी टेम्परेचर हमने जो है इस सीजन में डिटेक्ट करा और लगभग वो इस रेंज में रहता है। तो ये तो किस आधार पे फिर आपने ले लिया? जितना सैंपल आपने चेक किया था। आपने पूरी दुनिया में एग्जिस्ट करने वाले ह्यूमंस का तो नहीं चेक करा ना, समझे आप बात? सुनिए, most healthy adults have body temperature between 98.1 degree Fahrenheit and 98.9. So ज्यादातर हेल्दी एडल्ट्स में 98.1 डिग्री फ़ारेनहाइट से 98.9 डिग्री फ़ारेनहाइट सेल्सियस में कन्वर्ट करूं, 36.7 डिग्री सेल्सियस और 37.2 इसके बीच में रहता है तापमान ज्यादातर लोगों में। लेकिन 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 मैं आपको एक बात बता दूं, 5% लोग ऐसे हैं, ये तो 95% का बताया, 5% people have resting body temperature या तो इससे ज्यादा या इससे कम। क्या ये बात आपको क्लियर हुई है वैष्णवी? ये हम एक एवरेज वैल्यू लेते हैं राजा, ये जो सेट पॉइंट्स की बात Homeostasis में होती है, that is an average value, क्योंकि पूरी दुनिया के एक एक ह्यूमन बीइंग को तो आपने चेक नहीं कर लिया ना। You got it? समझ आई इतनी बात? राइट नरगिस, शिवम, वंडरफुल। अच्छा, आपको ये दिख रहा है यहाँ पे थर्मल स्कैनर्स जो आजकल यूज हो रहे हैं कोविड के केस में, आप एयरपोर्ट्स में या मॉल्स में कहीं भी जाते हैं तो आपके माथे पे वो ऐसे करके देखते हैं या हाथ पे भी करके देखते हैं इंफ्रारेड रेज के थ्रू, सो स्कैन कर लेते हैं हम कि आपके शरीर का तापमान कितना है। नाउ Homeostasis सिर्फ टेम्परेचर को लेके नहीं है, composition of ions, electrolyte, water, etcetera, it varies between intracellular fluid and extracellular fluid. अच्छा, ये फ्लूइड का भी डिटेल टॉपिक है, बॉडी फ्लूइड्स का, ये भी डिस्कस करूंगा आपके साथ। सपोज कीजिए मेरे राजा बेटा, this is a cell of your body, cell के अंदर है इंट्रासेलुलर फ्लूइड आईसीएफ, और इस सेल के बाहर जो फ्लूइड है वो होता है extracellular fluid. Extracellular fluid में इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी पढ़ेंगे, प्लाज्मा भी पढ़ेंगे, लिम्फ भी पढ़ेंगे, वो सब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में आता है।
एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड यानी ईसीएफ जो है, it has more amount of nutrients such as glucose, fatty acids, amino acids. ECF में ज्यादा मात्रा में है न्यूट्रिएंट्स, ग्लूकोज ज्यादा है, फैटी एसिड्स हैं, अमीनो एसिड्स हैं, आयंस हैं, सोडियम है, क्लोराइड है, बाइकार्बोनेट है। तो सेल के बाहर सोडियम ज्यादा है, क्लोराइड भी है, बाइकार्बोनेट भी है। इंट्रासेलुलर फ्लूइड में क्या है ज्यादा? ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है, पोटेशियम, फॉस्फेट, मैग्नीशियम। सेल के अंदर पोटेशियम ज्यादा है। Will you remember this thing Sushil बेटा, हुसनैन, राइट? सेल के अंदर पोटेशियम ज्यादा है, फॉस्फेट ज्यादा है, मैग्नीशियम ज्यादा है। सेल के बाहर सोडियम ज्यादा है as compare to inside, chloride ज्यादा है, बाइकार्बोनेट ज्यादा है। क्लियर है जी? नाउ अब जो भी चीज कहीं ज्यादा है वो अपनी ज्यादा से अपनी कम कंसंट्रेशन की तरफ जाएगी। डिफ्यूजन सिंपल आपने पढ़ा है। So in order to keep stable internal environment there is constant adjustment of chemical composition, right? Constantly ये चीज होता रहेगा। सोडियम सेल के अंदर जाता जा रहा है, जो चीज जहां ज्यादा है वो अपनी ज्यादा से अपनी कम कंसंट्रेशन की तरफ जाएगी। सपोज एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का सोडियम कॉन्टिन्यूसली अंदर आ रहा है, राइट? अब अंदर आ रहा है तो इसे बाहर भी फेंकना पड़ेगा। अंदर अगर पोटेशियम ज्यादा है तो वो बाहर जाता रहेगा। सो सेल को कॉन्स्टेंटली ये एडजस्टमेंट्स करके रखने पड़ेंगे by various transport mechanisms. Transport mechanisms भी हम पढ़ेंगे, active transportation, primary active, secondary active, then passive transportation जिसमें diffusion, simple diffusion, facilitated diffusion, right? We'll be discussing those transport mechanisms, ये भी आपके सिलेबस में है। नाउ होम्योस्टेटिक रेगुलेशन में तीन मेन चीजें चाहिए। एक रिसेप्टर चाहिए, एक कंट्रोल सेंटर होता है और इफेक्टर। रिसेप्टर ने वेरिएबल जो भी कोई है, मानो तापमान है, पीएच है, ऑक्सीजन का लेवल, कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल, किसी भी वेरिएबल को, वेरिएबल वो फैक्टर है जो बदलता है, वेरिएबल केमिकल हो सकता है, फिजिकल हो सकता है। मान लीजिए यहां पे वेरिएबल हम टेम्परेचर ले रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ सकता है, टेम्परेचर घट सकता है। इस बदलाव को रिसेप्टर ने डिटेक्ट करा, रिसेप्टर ने वो इंफॉर्मेशन एक कंट्रोल सेंटर को भेजी। कंट्रोल सेंटर ब्रेन में हो सकता है, स्पाइनल कॉर्ड हो सकता है, कोई एंडोक्राइन ग्लैंड हो सकती है, कहीं भी हो सकता है। ज्यादातर कंट्रोल सेंटर्स हमें देखने को मिलते हैं नर्वस सिस्टम में, राइट? नर्वस सिस्टम में एंड एंडोक्राइन सिस्टम में।
पढ़ेंगे हम इसके बारे में भी, ठीक है जी। वहां से संदेश किसके पास आ जाएगा? इफेक्टर के पास। किसी भी इफेक्टर ऑर्गन पे, रिफ्लेक्स सेक्शंस में भी आपने ये बात पढ़ी है, है ना। सपोज मैं आपसे बात कर रहा हूं, मेरा हाथ किसी गर्म चीज पे लग जाता है, immediately I withdraw my hand. Skin के रिसेप्टर्स ने टेम्परेचर डिटेक्ट करा, सेंसरी न्यूरॉन्स ने वो मैसेज भेजा कहां? स्पाइनल कॉर्ड को। स्पाइनल कॉर्ड ने ब्रेन को भी भेजा, एक इंटीग्रेटिंग सेंटर को। इससे पहले कि ब्रेन कोई डिसीजन ले पाता, स्पाइनल कॉर्ड ने ऑलरेडी मैसेज भेज दिया इफेक्टर ऑर्गन को, यानी मसल को, कि हाथ वहां से हटा लो। ओके, नाउ जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं, रिसेप्टर क्या करते हैं? Receptors receive the information about a change in the environment, और चेंज इन द एनवायरनमेंट ही क्या कहलाता है? स्टिमुलस। कई बार ये वर्ड आप देखते हैं कि भाई स्टिमुलस लिखा होता है कि रिसेप्टर पे कोई स्टिमुलस अप्लाई कर रहा है। What is stimulus? Stimulus is any kind of change in the external environment. Cell के बाहर का जो एनवायरनमेंट है, रिसेप्टर के बाहर का जो एनवायरनमेंट है, स्टिमुलस फिजिकल हो सकता है, केमिकल हो सकता है। तो रिसेप्टर ने वो इंफॉर्मेशन को परसीव करा। रिसेप्टर ने वो इंफॉर्मेशन किसको भेजी? रिसेप्टर ने वो इंफॉर्मेशन भेजी कंट्रोल सेंटर को। कंट्रोल सेंटर का काम है it receives the information, it processes the information which it has gathered from the receptor. अब कंट्रोल सेंटर ने कमांड किसको भेज दी? इफेक्टर ऑर्गन को। It responds to signals from the control centre. Effector organ का काम क्या है? इफेक्टर का काम है it responds to the signals from the control center by, कैसे, क्या करेगा? इधर अपोजिंग द स्टिमुलस, या फिर उस स्टिमुलस को अपोज करेगा, है ना, अगर नेगेटिव फीडबैक है, या उसे एनहेंस करेगा अगर पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म है। The signal sent by the effector is called feedback. अब एक और टर्म आपके सामने आ गई कि फीडबैक क्या है? जो इफेक्टर ने संदेश भेजा है, that is what is the feedback. Feedback can be either negative और it can be positive. Homeostasis बना के रखने के लिए, to maintain the homeostasis the control system must be, जो भी आप कंट्रोल सिस्टम कह रहे हैं, ब्रेन है या स्पाइनल कॉर्ड है या कोई भी और चीज है, control system should be able to, number one, detect the deviation from the normal in the internal environmental factor that needs to be held within a narrow limit. जो आपका कंट्रोल सेंटर है उसमें कोई ना कोई एक सेट पॉइंट होगा। अगर मैं हाइपोथैलेमस की बात कर दूं, है ना भाई, हाइपोथैलेमस बॉडी टेम्परेचर बना के रखता है, एक सेट पॉइंट है। हाइपोथैलेमस के पास कोई इंफॉर्मेशन आ रही है कि भाई शरीर का तापमान कम हो रखा है, तो हाइपोथैलेमस को यह पता चल जाएगा कि सेट पॉइंट से ये डेविएशन हो रहा है। वो उस डेविएशन को, उस चेंज को, उस बदलाव को डिटेक्ट कर पाए। देन दूसरी बात, it should be able to integrate the information with any other relevant information.
सेट पॉइंट जो है, जो इंटीग्रेटिंग सेंटर है, जो कंट्रोल सेंटर है, उसके पास तापमान का इंफॉर्मेशन आया। अब वो कम है या ज्यादा है, इतनी समझ उस सेट कंट्रोल सेंटर में होनी चाहिए ना। It should be able to integrate the information with any other relevant information, right? And then तीसरा काम, it should be able to make appropriate adjustment in the activity, कि अब वो ये निर्णय ले पाए कि इफेक्टर ऑर्गन से क्या करवाना है। स्किन के रिसेप्टर्स ने कहा कि भाई ठंड लग रही है बहुत ज्यादा, है ना, मैसेज पहुंचा कंट्रोल सेंटर तक। कंट्रोल सेंटर ने वाकई देखा, हाँ रिसेप्टर सही इंफॉर्मेशन भेज रहे हैं, तापमान कम हो रखा है, तो भाई मुझे कोई डिसीजन लेना चाहिए। तो कंट्रोल सेंटर ने डिसीजन लिया कि मसल्स को, स्केलेटल मसल्स को ये कमांड भेजो कि तुम कांपने लग जाओ, शिवरिंग करने लग जाओ, राइट। तो कंट्रोल सेंटर ने क्या करा, it has made appropriate adjustment in the activity of the body part which is responsible for restoring this factor to its desired value. जो नॉर्मल वैल्यू है वापस उस तक पहुंचाना उसे जरूरी है, राइट। इस फ्लो चार्ट के जरिए से समझते हैं ना। <clears throat> देखिएगा ध्यान से, कंट्रोल्ड वेरिएबल, राइट, इसको डिटेक्टर ने या सेंसर ने डिटेक्ट करा, इसको मैं सेंसर भी कह सकता हूं। कंट्रोल्ड वेरिएबल क्या हुआ? वेरिएबल केमिकल या फिजिकल बदलाव हो सकता है, कोई भी टेम्परेचर है, पीएच है, कुछ भी, उसे हमने वेरिएबल कह दिया, सेंसर ने डिटेक्ट करा, राइट जी। कंपैरेटर जो हमारा कंट्रोल सेंटर है, कंट्रोल सेंटर, कंट्रोल सेंटर ने देखा भाई सेट पॉइंट जो है इसका वो तो एक पर्टिकुलर इतना होना चाहिए, तापमान नॉर्मली इतना है, तो उस कंट्रोल सेंटर ने कंपेयर कर लिया, तो इसलिए हमने कंपैरेटर भी कह दिया उसे, राइट। और इफेक्टर को संदेश दे दिया कि भाई अब तुम काम करो और उस वेरिएबल को कंट्रोल करो। क्लियर है जी, राइट ना। क्या क्या चीजें होम्योस्टैटिकली रेगुलेट होती हैं? Many factors of internal environment must be homeostatically regulated. जैसे आप ध्यान दीजिएगा क्या क्या चीजें Homeostasis के जरिए रेगुलेट होती हैं। Concentration of the nutrients, concentration of oxygen and carbon dioxide, concentration of the waste products homeostatically regulated है, पीएच, पीएच में होने वाले बदलाव, कंसंट्रेशन ऑफ वाटर, इलेक्ट्रोलाइट्स, इसी चीज को हम क्या कह देते हैं? Maintenance of water and ionic content of the body is osmoregulation. Okay, then blood का वॉल्यूम, ब्लड का प्रेशर, ये होम्योस्टैटिकली रेगुलेटेड है। मान लीजिए कट लग जाए, ब्लीडिंग हो जाए, ढेर सारा ब्लड लॉस हो गया है, शरीर को उसे मेंटेन करके रखना होगा वरना गड़बड़ हो जाएगी। बहुत ज्यादा ब्लड लॉस हुआ है, ब्लड प्रेशर भी डिक्रीज होने लग जाएगा, so body has to adjust it.
शरीर का तापमान एडजस्ट करना होगा। So these are the homeostatically regulated factors. एक बार फिर से देख लें कौन कौन से फैक्टर्स बोले मैंने। Concentration of nutrients, concentration of oxygen, concentration of waste products, pH, pH में होने वाले बदलाव, कंसंट्रेशन ऑफ वाटर, इलेक्ट्रोलाइट्स जिसे हम ऑस्मोरेगुलेशन कहते हैं, blood volume, blood pressure and temperature. Now शरीर में Homeostasis को बना के रखने के लिए जितने भी सिस्टम्स हैं ना हमारे, वो सभी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। Digestive, respiratory, circulatory, excretory, sense organs, right, and even your endocrine glands. हाँ, रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है it contributes very little to homeostasis. हम इसीलिए कहते हैं ना that reproductive system is not essential for your survival. Reproductive system is essential for continuity of the race. Survival के लिए एसेंशियल नहीं है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम में टेस्टिस या ओवरीज जो हैं ये हार्मोन्स जरूर प्रोड्यूस कर रहे हैं। टेस्टिस से टेस्टोस्टेरोन है, ओवरी से ईस्ट्रोजन है, प्रोजेस्टिन्स है, तो ये कहीं ना कहीं Homeostasis में इन्वॉल्व होते हैं, राइट। Now सुनो, all systems of the human body participate in maintenance of the homeostasis. The physiological well-being of human body is maintained by harmonious functional interaction between various systems. शरीर के सभी सिस्टम्स के बीच में एक बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, एक हार्मनी होनी चाहिए, खूबसूरत तरीके से वो आपस में कोऑर्डिनेट करें। अलग-अलग सिस्टम्स आप देख पा रहे हैं इस डायग्राम के जरिए, cardiovascular system, digestive system, respiratory system, your excretory system which includes your principal excretory organs यानी kidneys, then skeletal system, muscular system, then skin, integumentary system, lymphatic system, nervous system, endocrine system, right, and then reproductive system. Clear है जी इतना, राइट? प्यारे प्यारे लाइक्स होते जाने चाहिए आपके साथ के साथ, तभी मजा आता है ना। MBBS First Year की पढ़ाई की बिल्कुल चिंता मत कीजिए, जितने प्यार से खूबसूरत तरीके से आप आज से पहले मुझसे पढ़ते आए हैं, ऐसे ही देखना हंसते हंसते हम ये पूरी Physiology, एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री सब पढ़ लेंगे और कॉन्फिडेंस आपका तब और दुगना हो जाएगा जब मैं आपको जितने भी अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के प्रीवियस ईयर पेपर्स जो हैं MBBS First Year के, कि क्या-क्या क्वेश्चंस आए हैं, Physiology में क्या-क्या पूछा जाता है, बायोकेमिस्ट्री में, एम्ब्रियोलॉजी में, जब आप वो सब कर लेंगे ना, देखना MBBS First Year में भी टॉप करेंगे आप, राइट, रैंक 1 लाएंगे। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ूं मैं। Now skeletal and muscular system क्या कर रहे हैं जी? शरीर की मूवमेंट के लिए, muscles are for the movement of the body. And what is movement? Displacement of a body part is movement. What is locomotion? Displacement of the whole body is locomotion. Muscles जो हैं वो अटैच्ड हैं बोन्स के साथ टेंडन्स के जरिए। मसल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो मूवमेंट होता है, मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन से शिवरिंग होता है, हीट जनरेट होती है। स्केलेटल सिस्टम क्या कर रहा है? स्केलेटल सिस्टम ने पूरी बॉडी को एक सपोर्ट दिया हुआ है। हड्डियां जो हैं, बोन्स जो हैं, कैल्शियम का स्टोरेज है। बोन्स are the calcium depot of the body, सबसे ज्यादा कैल्शियम हड्डियों में।
किडनीज क्या काम कर रही हैं? किडनीज का काम जो है ब्लड को फिल्टर करना तो है ही है, इसके अलावा किडनीज इराइथ्रोपोएटिन भी तो सिक्रीट करते हैं, राइट जी। Kidneys they secrete erythropoietin also which stimulates the red blood cell production, RBC production. Kidneys आपका extra cellular fluid volume maintain कर रहे हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स का concentration, acid base balance, urea को रिमूव कर रहे हैं, ब्लड को फिल्टर करके नेफ्रॉन्स जो है यूरिया को यूरिन की फॉर्म में बाहर निकालते हैं। किडनी में इराइथ्रोपोएटिन बना है। इसके अलावा किडनीज रेनिन भी तो बनाते हैं। रेनिन का काम क्या है? ब्लड प्रेशर की regulation. Renin angiotensin aldosterone system में पढ़ेंगे। Kidneys they are producing calcitriol also which promotes the reabsorption of phosphate and intestinal absorption of calcium. This is important, ये बात ध्यान रखिएगा। कैल्सीट्रायोल का फंक्शन आपको ध्यान रखना है, renal reabsorption of phosphate and intestine में से कैल्शियम का रीएब्जॉर्प्शन। क्लियर है जी? चलिए, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है। Heart which is a modified blood vessel, heart pumps blood in your circulation. पूरी सिस्टेमिक सर्कुलेशन में हार्ट जो है ब्लड को पंप कर रहे हैं। Blood is carrying nutrients, oxygen, carbon dioxide to various tissues and organs of the body. Blood के थ्रू क्या-क्या चीजें ट्रांसपोर्ट होती हैं? ब्लड के थ्रू बहुत सारी चीजें ट्रांसपोर्ट होती हैं। ऑक्सीजन है, न्यूट्रिएंट्स है, है ना, इसके अलावा हार्मोन्स हैं ब्लड के through. So there are so many things which the blood transports. Antibodies भी ब्लड के थ्रू ही ट्रांसपोर्ट होती हैं। क्लियर है जी? चलिए आगे बढ़े। रेस्पिरेटरी सिस्टम, गैस एक्सचेंज के लिए the main respiratory function of the lungs is to deliver oxygen to the tissues and remove carbon dioxide, right? Lungs के जरिए पानी भी निकलता है बाहर। आप जानते हैं जब हम सांस एक्सहेल आउट कर रहे हैं तो जो वॉलेटाइल सब्सटेंसेस हैं, अल्कोहल है, इसके अलावा कीटोन बॉडीज हैं, acetone, acetoacetic acid, beta hydroxybutyric acid, वो भी ब्रेथ के साथ बाहर निकलते हैं। दोनों लंग्स मिल करके एक दिन में लगभग साढ़े चार सौ एम एल पानी मॉइस्चर की फॉर्म में बाहर निकाल देते हैं। एंडोक्राइन सिस्टम तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है Homeostasis में। एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो हैं अलग-अलग, it's hypothalamus, pituitary, thyroid, parathyroid, thymus, adrenal, testes, ovaries, ये अलग-अलग तरह के हार्मोन्स बना रहे हैं। Hormones are regulating your metabolism, your growth, development, sleep, emotions. Hormones emotions भी रेगुलेट करते हैं। Your mood, sexual function, reproduction, stress response, tissue functions. So endocrine system plays very important role in your Maintenance of homeostasis. Now, most of the mechanisms of endocrine system are negative feedback. अभी हम आगे पढ़ेंगे कि ये नेगेटिव फीडबैक, पॉजिटिव फीडबैक क्या होता है। सपोज कीजिए हाइपोथैलेमस ने एक हार्मोन बनाया, न्यूरो हार्मोन, और पिट्यूटरी ग्लैंड तक भेजा। पिट्यूटरी ने उसके रिस्पॉन्स में कोई न्यूरो हार्मोन बनाया, ठीक है, जैसे adrenocorticotropical releasing hormone ACTH and thyrotropin releasing hormone TRH, they are controlled by negative feedback mechanisms. एक एंडोक्राइन ग्लैंड दूसरे एंडोक्राइन ग्लैंड के लिए एक हार्मोन भेजती है, वो एंडोक्राइन ग्लैंड फिर जो हार्मोन सिक्रीट करती है, हो सकता है वो वापस आके पेरेंट एंडोक्राइन ग्लैंड की सिक्रीशन को कम कर दे। This is negative feedback which we are going to discuss in detail, right? Clear है जी इतना? Is it clear? Right? आगे बढ़ सकते हैं। ओके, नाउ मैंने कहा कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है it has very little role in homeostasis. Reproductive system is not essential for the survival of, uh, the individual. It is essential for continuity of the race. जो सेक्स हार्मोन्स हैं, टेस्टोस्टेरोन मेल्स में, it influences muscle growth. Estrogen is important for the bone growth. तो जो हार्मोन्स रिलीज हो रहे हैं गोनाड से, they are indirectly involved in homeostasis. Digestive system का क्या रोल है Homeostasis में? डाइजेस्टिव सिस्टम में जो फूड कंपोनेंट्स है वो डाइजेस्ट हो रहे हैं, एब्जॉर्ब हो रहे हैं, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब हो रहे हैं। योर सेंस ऑर्गन्स, हम जिक्र क्या कर रहे हैं कि अलग-अलग बॉडी सिस्टम्स Homeostasis मेंटेन करने में इन्वॉल्व हैं। क्या-क्या सेंसेस हैं? Vision, hearing, taste, smell, they also participate in homeostasis. Vision, hearing, taste, smell participate in homeostasis. कैसे? Example, vision and hearing aids in motor and sensory response to a stimuli. मान लीजिए कोई स्टिमुलस आया है ना, तो उस स्टिमुलस को हो सकता है हमने आंखों से देखा है या कान से सुना है, तभी तो वो स्टिमुलस जो है पहुंचा हमारे नर्वस सिस्टम तक और फिर कमांड आई हमारे इफेक्टर ऑर्गन्स तक। Smell and taste is promoting food and water intake. पानी है आपके सामने, आप पानी पिएंगे तभी पिएंगे अगर उसका टेस्ट है अच्छा है, बुरा है तो आप नहीं पिएंगे। खाने की, भोजन की अच्छी खुशबू है तो आप उसे खाएंगे। Your nervous system, central nervous system controls the muscle tone. हमारा सेरिबेलम जो है मसल्स की टोन बना के रखता है, पोस्चर एंड इक्विलिब्रियम बना के रखता है, है ना। हम सीधे खड़े खड़े गिर क्यों नहीं जाते? Because maintenance of balance and equilibrium is under the control of your cerebellum.
लिटिल ब्रेन भी जिसे कहते हैं। Cerebellum constantly receives inputs from your muscles, from your eyes, from your internal ear, because ear में भी आपने पढ़ा है ना, इंटरनल ईयर में जो वेस्टिब्युलर अपरेटस होता है, that is related with the maintenance of balance and equilibrium, right? Your nervous system is involved in planning and programming of the movements, coordination of movements, expression of emotions, learning, memory, speech, ये सारे काम नर्वस सिस्टम के हैं। ओके, राइट, क्लियर है जी? ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं। Can we proceed? एक बार आपके प्यारे प्यारे लाइक्स हो जाने चाहिए जी, साथ साथ एक बार प्यारे प्यारे लाइक्स का राउंड हो जाए। अब वो बात आने वाली है जहां से मेन क्वेश्चंस आपके MBBS में पूछे जाते हैं फर्स्ट ईयर के एग्जाम में, feedback homeostatic regulations, right? Now समझिए, <clears throat> मैं आपको फीडबैक और फीड फॉरवर्ड, एक फीडबैक मैकेनिज्म पढ़ेंगे, एक फीड फॉरवर्ड मैकेनिज्म भी हम पढ़ेंगे। देखिए, कोई भी चेंज हुआ in the variable which is initiated by a stimulus, stimulus ने कोई बदलाव कराया, रिसेप्टर ने उसे सेंस करा, रेगुलेटिंग कंट्रोल सेंटर तक मैसेज पहुंचा, इफेक्टर पे रिस्पॉन्स आया, इफेक्टर ने कहा ठीक है अब मैं असर दिखाऊंगा, and that is going to return the variable, and this is what is homeostasis. ठीक है जी, इधर भी देख लें, stimulus produces change in the variable. Variable word आप समझ रहे हैं ना, वेरिएबल हम यूज कर रहे हैं किसी भी केमिकल बदलाव के लिए या फिजिकल के लिए। फिजिकल में टेम्परेचर हो गया, केमिकल में ऑक्सीजन हो गया, पीएच हो गया, है ना। रिसेप्टर ने इसे डिटेक्ट करा, कंट्रोल सेंटर के पास संदेश गया, कंट्रोल सेंटर ने इफेक्टर को संदेश दिया, और देन अगेन नतीजा ये हुआ कि variable is returning back to the normal. This is what is basic जो मैकेनिज्म है Homeostasis का। होम्योस्टैटिक कंट्रोल मैकेनिज्म्स दो तरह के हैं, intrinsic controls, extrinsic controls. Intrinsic मतलब विद इन, अंदर, एक्सट्रिंसिक मतलब आउटसाइड, बाहर से। When I say intrinsic control, इसका मतलब, इसका मतलब है इंट्रिंसिक, जिसे हम लोकल कंट्रोल भी कहते हैं, दे आर बिल्ट इनटू और they are inherent in an organ. वो एक ऑर्गन का या टिश्यू का अपना इंटरनल मैकेनिज्म है। Intrinsic is referring to within. देखो, Homeostasis शरीर में हर लेवल पे ऑपरेट हो रहा है। एक सेल के अंदर इंडिविजुअली क्या Homeostasis नहीं है? बिल्कुल है। डीएनए का रेप्लिकेशन हो रहा है, प्रोटीन सिंथेसिस हो रहे हैं, एंजाइम्स अपना काम कर रहे हैं, ये सब चीजें भी बहुत बेहतरीन तरीके से कंट्रोल्ड हैं, राइट। चलो एक एग्जांपल लेते हैं इंट्रिंसिक होम्योस्टैटिक कंट्रोल मैकेनिज्म का, कि एक ऑर्गन के अंदर ही ये मैकेनिज्म कैसे ऑपरेट हुआ।
सपोज कीजिए आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, an exercising skeletal muscle that is going to rapidly use the oxygen. आपने मसल से एक्सरसाइज करी, सपोज आप हैवी डंबल्स उठा रहे हैं, मसल्स ने ऑक्सीजन इस्तेमाल कर ली, राइट जी, ऑक्सीजन इस्तेमाल करके एनर्जी जो बनी थी उसे यूज कर लिया कॉन्ट्रैक्शन के लिए। अब जब ऑक्सीजन इस्तेमाल हो रही है तो उसका मतलब है धीरे धीरे मसल के अंदर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन जो है वो डिक्रीज हो जाएगी। मसल में ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन डिक्रीज हुई तो भाई गड़बड़ हो जाएगी। मसल तो ये चाहेगा ना कि मुझे ठीक ठाक ऑक्सीजन मिलती रहे, तो इंट्रिंसिकली ये कैसे कंट्रोल होगा? ये जो लोकल केमिकल बदलाव हुआ है, this local chemical change, it acts directly on the smooth muscles in the wall of the blood vessel which is supplying the muscle. Muscle को सपोज करो this is muscle, right? इस मसल को ब्लड सप्लाई करने वाली ब्लड वेसल्स भी तो होंगी। Suppose these are the blood vessels जो इसे मसल को ब्लड सप्लाई कर रही हैं। मसल में ऑक्सीजन का इस्तेमाल हो जाने से जो बदलाव हुए हैं, मसल में लैक्टिक एसिड भी बनेगा। अब जो ब्लड वेसल यहां से गुजर रही है, ब्लड वेसल की वॉल में कौन से मसल्स होते हैं? स्मूथ मसल्स होते हैं। तो मसल में, स्केलेटल मसल में होने वाले बदलाव ब्लड वेसल की वॉल के स्मूथ मसल को संदेश देंगे कि स्मूथ मसल तुम रिलैक्स कर जाओ, ब्लड वेसल की वॉल के स्मूथ मसल तुम रिलैक्स कर जाओ। जब वो रिलैक्स कर जाएंगे तो वो ब्लड वेसल कहेगी ये लो भाई अब मैं तुम्हें ज्यादा ब्लड दे देती हूं। तो ये इंट्रिंसिकली कंट्रोल हो गया ना। इसमें मसल ने ब्रेन को या किडनी को किसी दूर दराज के ऑर्गन की कोई मदद नहीं ली, मसल ने किसी और को संदेश नहीं दिया। मसल ने कहा मैं स्वयं सक्षम हूं, मुझ में ये इंट्रिंसिक कंट्रोल मैकेनिज्म है, होम्योस्टैटिक रेगुलेशन है कि मेरा ऑक्सीजन इस्तेमाल हुआ तो मैं अपने आप ब्लड वेसल को कह दूंगा कि ब्लड वेसल मेरी बात सुनो, अपने स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करो और मुझे ज्यादा ब्लड दे दो। Is it clear? Right? Neha, Shivam, Virat, clear है? Wonderful ji. I hope you are enjoying the session. और प्यारे प्यारे लाइक्स जरूर हो जाने चाहिए आपके सेशन के एंड तक, 1000 लाइक्स जरूर हो जाने चाहिए। So I hope you are enjoying and आपको इजी लग रही है Physiology, मुश्किल तो नहीं लग रही ना? MBBS First Year में जब आप पहुंचेंगे you are going to enjoy this thing और तब आपको एकदम आसान लगेंगी ये सारी चीजें। चलो जी। <clears throat> So increased blood flow through the dilated vessel, जो ब्लड वेसल डायलेट कर गई है, डायलेट मतलब जैसे मान लो ये नॉर्मल डायमीटर था ब्लड वेसल का, when I से डायलेटेड तो डायलेशन में डायमीटर ज्यादा हो गया, ये डायलेटेड ब्लड वेसल ज्यादा जो है उसे ब्लड डिलीवर करेगी। So as a result increased blood flow through the dilated blood vessel into the exercising muscle brings it more oxygen. तो ये जो लोकल मैकेनिज्म है, it is maintaining optimal level of oxygen in the fluid which is immediately around the exercising skeletal muscle. Sagar, clear है बेटा? ओके।
So intrinsic homeostatic control mechanism आपको समझ आ गया। Next is extrinsic homeostatic control mechanism. Extrinsic मतलब आउटसाइड, बाहर का। Most of the factors in internal environment, ज्यादातर फैक्टर्स जो हैं they are maintained by extrinsic या systemic controls which are regulatory mechanisms initiated outside an organ to alter the organ's activity. ये ऐसे कंट्रोल मैकेनिज्म्स हैं जो उस ऑर्गन के अंदर इनिशिएट नहीं हो रहे, ये बाहर इनिशिएट हो रहे। अभी एग्जांपल के साथ देखेंगे। तो ज्यादातर कंट्रोल मैकेनिज्म्स एक्सट्रिंसिक होते हैं, ठीक है। और इनमें, इन एक्सट्रिंसिक कंट्रोल मैकेनिज्म में शरीर के कौन से दो सिस्टम्स का सबसे ज्यादा रोल है? As I already told you, nervous system and endocrine system. Brain में कितने सारे कंट्रोल सेंटर्स हैं। अगर मैं अलग-अलग कंट्रोल सेंटर्स की बात करूं, सपोज मेडुला की बात कर लें, medulla which is a part of hind brain, medulla has reflex centers for vomiting, medulla has reflex centers for salivation, medulla has reflex center for peristalsis, medulla has the center for sweating या perspiration, cardiostimulatory center, cardioinhibitory center, medullary rhythmicity area. Then your pons region of the brain has apneustic center, pneumotaxic center. अब आप समझे? सो, ज्यादातर जो कंट्रोल मैकेनिज्म्स हैं एक्सट्रिंसिक कंट्रोल मैकेनिज्म्स हैं जो नर्वस और एंडोक्राइन सिस्टम के थ्रू रेगुलेट हो रहे हैं। क्लियर है जी? राइट नेहा बेटा? Now types of homeostatic control mechanisms, दो तरह के होम्योस्टैटिक कंट्रोल मैकेनिज्म्स हैं। एक होते हैं बेटा फीडबैक मैकेनिज्म और एक होता है फीड फॉरवर्ड मैकेनिज्म। दोनों चीजें ध्यान से पढ़िए, क्वेश्चन इसी पे पूछा जाता है। You have to differentiate between feedback mechanism and feed feed forward mechanism, give example of feedback mechanism. Now what is the meaning of feedback? जैसे मैं कहूं कि आप मुझसे पढ़ रहे हैं, है ना, आप स्टूडेंट्स हैं, अब आप बताइए आपका फीडबैक क्या है, कि आपकी तरफ से क्या रिस्पॉन्स आया, क्या जवाब है। सो फीडबैक मैकेनिज्म में क्या होता है, इसमें इन दिस द इफेक्ट, जो इफेक्ट आ रहा है या जो आउटपुट है किसी एक्शन का, it is returned to modify the next action. In this the change actually occurs. कोई बदलाव हुआ, से फॉर एग्जांपल ब्लड प्रेशर बढ़ा, there is increase in BP, मतलब ये वेरिएबल बदला, this will be detected, this increase in BP will be detected by baroreceptors. शरीर में बैरोरिसेप्टर्स हैं जिन्होंने बीपी में होने वाले बदलाव को डिटेक्ट करा।
बैरोरिसेप्टर्स ने ये मैसेज भेजा कंट्रोल सेंटर को और कंट्रोल सेंटर ने रिस्पॉन्स भेजा किसको? इफेक्टर को, ब्लड वेसल्स को भेजा होगा कि भैया ब्लड वेसल्स तुम अपने आप को डायलेट कर लो, ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है और अल्टीमेटली हमें बीपी को नॉर्मलाइज करना है। तो बढ़ी हुई चीज ने मैसेज दिया और नतीजा कि ये चीज घट गई, तो ये नेगेटिव फीडबैक हो गया। अगर ये बढ़ा हुआ वेरिएबल कुछ ऐसा कर देता कि ये खुद को ही जो है और ज्यादा बढ़ा बैठता, तो वो पॉजिटिव फीडबैक होता। नेगेटिव फीडबैक और पॉजिटिव फीडबैक दो बातें हैं। अभी आप सिर्फ फीडबैक वर्ड का मतलब समझ रहे हैं। फीडबैक मैकेनिज्म में द इफेक्ट और the output of an action it is returned, कोई चीज गई वापस, रिटर्न हुई, फीडबैक हुआ, किस लिए? To modify the next action, अगले एक्शन को मॉडिफाई करने के लिए। ठीक है, इसमें बदलाव हकीकत में हुआ, ब्लड प्रेशर वाकई ही बढ़ा। ये बात इंपॉर्टेंट है जो मैंने लिखा, in this the change actually occurs, right? Now when I say feed forward mechanism, पहला क्या था? फीडबैक, यह है feed forward mechanism. Feed forward mechanism में क्या है? कंट्रोल सिस्टम जो है शरीर का वो एंटिसिपेट करता है होने वाली डिस्टर्बेंस को और प्रिवेंट कर देता है किसी भी बदलाव को, right? It prevent the change in controlled variable by generating a corrective command. मैं आपको एग्जांपल देता हूं। एंटिसिपेट वर्ड का मतलब क्या होता है कि पूर्वानुमान लगा लिया। सपोज कीजिए, है ना, एक रेस शुरू होने वाली, मैं कहता हूं रेस शुरू होने वाली है, सब लोग अपनी एक जगह पे खड़े हैं और जैसे ही एकदम से गोली चलाई जाएगी उसकी आवाज सुनते ही फटाफट तेज दौड़ना है आपको, है ना। अब होता क्या है, जब आप खड़े हैं वहां पे, आप एंटिसिपेट कर रहे हैं कि गोली चलने वाली है, अभी चली नहीं है, लेकिन दिल की धड़कन पहले ही तेज हो जाती है। Anticipatory tachycardia, tachycardia is increase in heart rate, मतलब हमने पहले पूर्वानुमान लगा लिया। This is feed forward mechanism. The control system anticipates the disturbance कि शरीर में डिस्टर्बेंस आने वाली है, अब जल्दी से तैयारी पहले ही शुरू कर दो। समझ आई बात? The control system anticipates the disturbance and prevents the change in controlled variable by generating a corrective command. इसका मतलब है system is creating a condition in anticipation of the change that will occur. Change हुआ नहीं है अभी, चेंज अभी होने वाला है। ध्रुवी, is it clear? बदलाव हुआ नहीं, बदलाव होने वाला है और पहले ही शरीर ने तैयार कर लिया उस चीज को, राइट जी? ना Feed forward mechanism is capable of overcoming the disadvantage of other feedback systems. ये बाकी फीडबैक सिस्टम्स की होने वाली डिसएडवांटेजेस को कवर करता है, ये इंप्रूव करता है speed of the response, it cancels the steady state errors जो अभी हम आगे पढ़ेंगे, it does not provoke instability of the system. इसमें से कुछ बातें शायद आपको अभी क्लियर नहीं हो रही, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ना ये बात क्लियर हो जाएगी एग्जांपल्स के साथ। Feed forward mechanism and feedback में आपको समझ आ गया। फीडबैक मैकेनिज्म में एक्चुअल में वो चीज हुई और शरीर ने फिर उसको अपने हिसाब से एडजस्ट करा। फीड फॉरवर्ड में अभी कुछ हुआ नहीं है, सोचने से ही पहले शरीर ने तैयारियां शुरू कर दी। स्वादिष्ट भोजन आपके आगे रखा और आपके मुंह में सलाइवा आना शुरू हो गया। स्वादिष्ट भोजन को देख के आपके स्टमक ने गैस्ट्रिक एसिड बनाना शुरू कर दिया, पैनक्रियाज ने इंसुलिन रिलीज करना शुरू कर दिया। भाई अभी वो चीज हुई तो नहीं है ना, एंटिसिपेट कर रहे हैं कि ऐसा होने वाला है, ठीक है। So feedback mechanism and feed forward mechanism, दो बातें आपको समझ आई। फीडबैक मैकेनिज्म्स फर्दर दो तरह के होते हैं। There is a positive feedback mechanism and there is negative feedback mechanism. There are two types of feedback mechanisms, positive feedback, negative feedback. Now when I say negative feedback, negative feedback का मतलब क्या है? जब इफेक्टर अपोज कर रहा है स्टिमुलस को, मान लीजिए कि such as a dropping temperature, तापमान घट रहा है, and there is reversal in the direction of the change which is causing the temperature to rise. या नेगेटिव फीडबैक में मैं एक और एग्जांपल दे देता हूं। सपोज कीजिए कि एक एंडोक्राइन ग्लैंड ने, there is this endocrine gland which has produced a particular hormone. Endocrine gland का ये हार्मोन जो है जा करके एक दूसरी एंडोक्राइन ग्लैंड पे एक्ट करा, सेकंड एंडोक्राइन ग्लैंड, चलो मान लो ये सेकंड एंडोक्राइन ग्लैंड ओवरीज हैं, ओवरीज ने ईस्ट्रोजन बनाया है ना। मान लो पहली एंडोक्राइन ग्लैंड पिट्यूटरी थी, suppose this is anterior pituitary, जिसने हार्मोन बनाया एफएसएच, एफएसएच एलएच दोनों बनते हैं। एफएसएच ओवरीज पे जाके एक्ट करा, ओवरीज ने ईस्ट्रोजन बनाया। This oestrogen will have a negative feedback effect. Oestrogen ये वापस जाके पिट्यूटरी को कहेगा कि भाई तुम अपना काम कम कर दो, कम एफएसएच बनाओ। ऐसा ही इनहिबिन में भी होता है। इनहिबिन हार्मोन भी आपने पढ़ा है, टेस्टिस और ओवरी से रिलीज होता है। इनहिबिन का काम है एक नेगेटिव फीडबैक इफेक्ट रखना एफएसएच के साथ, कि एफएसएच के लेवल को कंट्रोल रखे, राइट। नेगेटिव फीडबैक में the controller is acting opposite and the error is minimised. जो कंट्रोलर है वो ऑपोजिट दिशा में काम कर रहा है। कंट्रोलर ने उस चीज को बढ़ाया नहीं, उसे घटा दिया। पिट्यूटरी ने एफएसएच को घटा दिया क्योंकि उसे ईस्ट्रोजन ने ये मैसेज दिया था, जिससे कि एरर जो है वो मिनिमाइज होता है। ये एरर भी अभी आप आगे समझेंगे। एक नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, components of the negative feedback mechanism, ध्यान दीजिएगा।
मान लीजिए कोई डेविएशन हुआ किसी कंट्रोल्ड वेरिएबल में, ईस्ट्रोजन का लेवल सपोज अप हो गया। This is detected by the sensor. Sensor is informing the integrator that is sending instructions to the effector. Effector is bringing about a compensatory response which is resulting in controlled variable being restored to normal, right? This is how the negative feedback is operating. अब आप एक बात ध्यान रखिएगा इसमें, हाँ जी मोहित, एक बात ध्यान से याद रखना, हमारे शरीर में ज्यादातर होम्योस्टैटिक मैकेनिज्म्स नेगेटिव वाले हैं, पॉजिटिव वाले बड़े कम मिलेंगे हमें देखने को। ज्यादातर फीडबैक मैकेनिज्म्स नेगेटिव हैं, है ना, कि जो भी काम हो रहा है अंततः वो काम वापस जाके स्वयं अपने आप को कम करवा रहा है। पॉजिटिव वाले कम है। देखो अगर पॉजिटिव हो तो, तो गड़बड़ हो जाएगी ना। सपोज करो ईस्ट्रोजन हार्मोन सिक्रीट हो रहा था ओवरी से, ओवरी को ईस्ट्रोजन सिक्रीट करने के लिए पिट्यूटरी ने एफएसएच भेजा था, पिट्यूटरी को एफएसएच सिक्रीट करने के लिए हाइपोथैलेमस ने गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन भेजा था। अगर अल्टीमेटली ये ईस्ट्रोजन जाके पॉजिटिव फीडबैक इफेक्ट करता रहे हाइपोथैलेमस पे, तो वो हाइपोथैलेमस और ज्यादा काम करता रहेगा, और ज्यादा सिग्नल और ज्यादा एम्पलीफाई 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 होता जाएगा। शरीर का तापमान किसी कारण से बढ़ा, बढ़े हुए तापमान ने हाइपोथैलेमस से कहा और ज्यादा बढ़ा दो, और ज्यादा बढ़ा दो, तो, तो हो सकता है मृत्यु ही हो जाए उससे। So now you getting it. Positive feedback mechanisms बड़े रेयर हैं शरीर में, नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म्स ही ज्यादा हैं। सुनिएगा, most systems supporting the homeostasis operate by negative feedback. This point is very important. ज्यादातर नेगेटिव फीडबैक है। Now, positive feedback वाली कंडीशंस आपको कम मिलेंगी। पॉजिटिव फीडबैक का मतलब है कि effector is reinforcing the stimulus, such as uterine contractions during childbirth. आपको पता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो है कहां से आया? पोस्टीरियर पिट्यूटरी ने ऑक्सीटोसिन रिलीज करा। ऑक्सीटोसिन को बर्थ हार्मोन या मिल्क इजेक्शन हार्मोन भी कहते हैं। ब्लड सर्कुलेशन के through oxytocin acts on smooth muscles of the uterus. Uterus के स्मूथ मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करवाया ऑक्सीटोसिन ने। अब जब ये कॉन्ट्रैक्ट करा towards the end stage of the pregnancy, baby का हेड जो है सर्विक्स पे एडजस्टेड है। अब ये हम आगे देखेंगे, पार्चुरेशन रिफ्लेक्स कहते हैं इसे। सर्विक्स के स्ट्रेच रिसेप्टर्स पे जाकर के बच्चे का सिर एडजस्टेड है। स्ट्रेच रिसेप्टर स्टिमुलेट हुए, न्यूरॉन्स के थ्रू मैसेज हाइपोथैलेमस को गया था, हाइपोथैलेमस ने पिट्यूटरी को मैसेज दिया कि तुम ऑक्सीटोसिन रिलीज करो, ऑक्सीटोसिन स्मूथ मसल पे एक्ट करा, यूट्रस के स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्ट करे, बच्चे के सिर पे और प्रेशर लगा। जब बच्चे के सिर पे दबाव पड़ा, हेड ने और प्रेशर स्ट्रेच रिसेप्टर पे लगाया, तो वो सिग्नल एम्पलीफाई होता गया, और ऑक्सीटोसिन और ज्यादा oxytocin, ultimately there is birth of the baby. तो ये एक पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म है।
ठीक है जी। सो पॉजिटिव फीडबैक में the controller is acting in the same direction and the error is amplified. अब जो भी बदलाव हुआ था एरर को हम यहां पे बदलाव कह रहे हैं। प्रवीण ने पूछा है सर नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म ज्यादा क्यों होते हैं? प्रवीण वही तो समझा रहा हूं बेटा, पॉजिटिव फीडबैक तो हर चीज को बढ़ाती जा रही है, बढ़ाती जा रही है, तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना, तो बियॉन्ड कंट्रोल चली जाएंगी चीजें। नेगेटिव फीडबैक ही चीजों को नॉर्मलाइज करता है। क्लियर है? राइट जी आशीष? ओके नाउ सुनो ध्यान से, आ, जो आपने सवाल पूछा है प्रवीण, उसका जवाब आ गया। Because positive feedback is stimulatory, there are only a very few situations in which it is beneficial to the body. क्योंकि positive feedback stimulatory होता है, there are only a few situations, बहुत ही कम हालात ऐसे मिलेंगी, कम सिचुएशंस ऐसे मिलेंगी जहां पे ये पॉजिटिव फीडबैक बेनिफिशियल होगा बॉडी के लिए, जैसे कि चाइल्ड बर्थ के समय पार्चुरेशन रिफ्लेक्स पॉजिटिव फीडबैक है, ब्लड क्लॉटिंग एक पॉजिटिव फीडबैक की एग्जांपल है। लेकिन ज्यादातर ध्यान दीजिएगा ध्रुवी बेटा, ज्यादातर positive feedback is harmful, right. जैसे मान लो मैं कह दूं शरीर का तापमान बढ़ा, बढ़े हुए तापमान ने अगर हाइपोथैलेमस से कहा और तापमान बढ़ा दो, हाइपोथैलेमस ने और बढ़ा दिया। अरे भाई इतना तापमान बढ़ गया तो एंजाइम्स तो डीनेचर हो जाएंगे, काम ही नहीं कर पाएंगे, पूरा मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब हो जाएगा, डेथ हो जाएगी। विष्णु क्लियर हुई बात, राइट? सो पॉजिटिव फीडबैक क्योंकि स्टिमुलेटरी है इसलिए बहुत कम सिचुएशंस ऐसी होती हैं जिसमें ये बेनिफिशियल होता है। और जहां भी कहीं पॉजिटिव फीडबैक बेनिफिशियल नतीजा दे रहा है, जहां भी कहीं पॉजिटिव फीडबैक एक बेनिफिशियल रिजल्ट दे रहा है, तो आप समझ जाइएगा कि ये पॉजिटिव फीडबैक लूप एक बहुत बड़े नेगेटिव फीडबैक लूप का ही हिस्सा होगी। मैं रिपीट करूं, in each case where the positive feedback is useful, it is actually a part of overall negative feedback process. जैसे हमने कहा कि भाई पार्चुरेशन एक पॉजिटिव फीडबैक है और ये बड़ा फायदे वाला है, ये पॉजिटिव फीडबैक और फायदे वाला। अब मैं आपको इससे समझाता हूं। प्रेगनेंसी हुई, एक फीमेल प्रेग्नेंट हुई, शरीर का पूरा मेटाबॉलिज्म चेंज हुआ, नॉर्मल सेट वैल्यू से चीजें डिस्टर्ब हुई ना, फीमेल का प्रोजेस्टेरोन लेवल बढ़ गया है, ईस्ट्रोजन लेवल बढ़ गया है, एलएच और एफएसएच कम हो गए हैं, होम्योस्टैटिक मैकेनिज्म डिस्टर्ब हुआ है प्रेगनेंसी के टाइम पे, है ना, बच्चे को ऑक्सीजन न्यूट्रिशन देनी है, उसके मेटाबॉलिक वेस्ट लेने हैं, तो ये ओवरऑल एक फीडबैक मैकेनिज्म ऑपरेट कर रहा है। इसको वापस लेकर के आना है, नॉर्मलाइज उस बेबी को डिलीवर करवाना है। जब वो बच्चा डिलीवर हो जाएगा तो ये पूरा फीडबैक जो नेगेटिव फीडबैक है ये कंप्लीट होगा। इसका मतलब है वो डिलीवरी जो कि एक पॉजिटिव फीडबैक है, ओवरऑल उस पूरी गर्भावस्था, उस प्रेगनेंसी का जो कि एक नेगेटिव फीडबैक थ्रू के रेगुलेट होगी, उसका एक हिस्सा है। Is it clear Chirag, Praveen, is it clear what I have said just now? जहां भी कहीं शरीर में पॉजिटिव फीडबैक लूप फायदे वाला दिख रहा है तो आप समझ जाइएगा ये एक ओवरऑल एक बड़ी प्रक्रिया का हिस्सा होगा और वो बड़ी प्रक्रिया नेहा स्वयं में एक नेगेटिव फीडबैक प्रोसेस होगी। एक और उदाहरण, बिल्कुल रवि रंजन कह रहे हैं जी यस, बिल्कुल बिल्कुल great. Negative feedback loop harmful नहीं है, नेगेटिव फीडबैक लूप फायदे वाले हैं, राइट। हेमेटोपोएसिस विष्णु हम पढ़ेंगे, ब्लड का फॉर्मेशन is हेमेटोपोएसिस। ओके सुनो, ब्लड क्लॉटिंग में पॉजिटिव फीडबैक है कि प्लेटलेट्स इकट्ठे हुए, प्लेटलेट्स ने और ज्यादा ऐसे फैक्टर्स रिलीज करे जिन्होंने और प्लेटलेट्स को इकट्ठा कर लिया, एक पॉजिटिव फीडबैक के जरिए ब्लड क्लॉट कर गया। लेकिन ये छोटा पॉजिटिव फीडबैक लूप एक बड़े नेगेटिव फीडबैक लूप का हिस्सा है। I repeat, in case of blood clotting, the positive feedback clotting process is a negative feedback process for maintenance of normal blood volume, right? Normal blood volume बनाना है शरीर ने, चोट लगी है कहीं, खून बहता जा रहा है, किसी तरह से उसे कंट्रोल करना है, वो एक नेगेटिव फीडबैक प्रोसेस के थ्रू कंट्रोल होगा और उसी में क्लॉटिंग उसका एक हिस्सा है जो कि पॉजिटिव फीडबैक लूप है। ठीक है, ज्यादातर केसेस में पॉजिटिव फीडबैक लूप्स डेंजरस हो जाती हैं। जहां भी कहीं वो फायदा दे रही हैं, जो भी एग्जांपल्स हमने पढ़े वहां पे आप समझ जाइएगा वो एक बड़े नेगेटिव फीडबैक लूप का हिस्सा होंगी। Okay, so positive feedback loop को प्रवीण हम कुछ इस तरह से कह सकते हैं, when the response to a stimulus increases the original stimulus. Oxytocin का रिस्पॉन्स मसल कॉन्ट्रैक्शन, यूट्रस के मसल कॉन्ट्रैक्शन, इस मसल कॉन्ट्रैक्शन ने फिर से ऑक्सीटोसिन को बढ़ा दिया। The response to a stimulus increases the original stimulus, तब हम कहते हैं ये पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म है और ये एक विशियस साइकिल है, ये एक विशियस साइकिल बन जाता है जिसमें बार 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 वो चीज रिपीट होती रहेगी अगर उसे कंट्रोल ना किया गया तो। ठीक है जी। जबकि जो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म है उसमें क्या है, the response to a stimulus reduces, reduces the original stimulus and it is what is called the negative feedback, right? And it is the primary type of homeostatic control. याद रखना, शरीर में जो मेन होम्योस्टैटिक कंट्रोल है, primary control mechanism, that is the negative feedback control. Clear है, राइट? नाउ अब हम आ जाते हैं एग्जाम्पल्स पे। शरीर में ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है। So this part is important and this is asked as a question in your MBBS first year exams.
Examples of the negative feedback mechanism, अलग अलग एग्जाम्पल्स जो हमने इसमें डिस्कस करनी है। We'll be discussing about thermoregulation, right? Detail में बताऊंगा आपको thermoregulation. Then we'll be discussing insulin mediated control of blood glucose, right? We'll be discussing pituitary hormone release. Then T3 और T4 का लेवल बढ़ जाता है तो शरीर कैसे रेगुलेट करता है। कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन जब ब्लड में बढ़ जाती है, कीमोरिसेप्टर्स उसे डिटेक्ट करते हैं, रेस्पिरेटरी सेंटर को संदेश देते हैं, जिसके कारण ब्रीदिंग का रेट बढ़ जाता है, राइट? ब्लड प्रेशर रेगुलेशन हम डिस्कस करेंगे, which is a baroreflex. This is very important. Baroreceptor sense करते हैं ब्लड प्रेशर में होने वाले बदलाव और ब्रेन के मेडुला को संदेश भेजते हैं। क्लियर है? पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म्स मैंने कहा शरीर में बड़े कम हैं। पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म्स की कुछ examples, blood clotting, LH surge prior to ovulation, LH induces ovulation, LH is ovulation causing hormone. Ovulation ovary से जब सेकेंडरी oocyte release होता है उससे पहले LH का लेवल शार्पली बढ़ जाता है। That's a positive feedback, we'll be discussing it in detail. Parturition reflex, which is Ferguson reflex. Then suckling by the baby, when the baby is feeding on the mammary glands of the mother, lactation जब हो रहा है वो एक पॉजिटिव रिफ्लेक्स है। Hawkins cycle, generation of action potential, sodium की एंट्री, पोटेशियम का एग्जिट, एक बार जब एक जगह डिस्टर्बेंस हो गया तो ये बार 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 रिपीट होता रहता है न्यूरॉन में। That's an example of positive feedback. Muscle के अंदर सार्कोप्लाज्मिक रेस्टिक्यूलम में कैल्शियम आयंस होते हैं, उनका रिलीज होना एक पॉजिटिव फीडबैक है। Micturition reflex, then Head's paradoxical reflex. Newborn baby, neonate के लंग्स जब एक बार इन्फ्लेट होते हैं तो और ज्यादा इन्फ्लेट होते हैं, और ज्यादा होते हैं। We'll discuss this thing, that is Head's paradox, paradoxical reflex and then activation of the digestive enzymes. एक एंजाइम एक्टिवेट हुआ, वो दूसरे एंजाइम को एक्टिवेट करता जाता है, ठीक है। ये आप देख पा रहे हैं क्लॉटिंग का जो कैस्केड है ये कैसे होता है। पार्चुरेशन रिफ्लेक्स ये आपको नेक्स्ट सेशन में बताऊंगा, राइट। जितनी भी बातें मैंने अभी तक बताई हैं इन सब की स्लाइड्स जो है ये पूरा PDF आपको मिल जाएगा। आप वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखिएगा, वहां पे आपको नीचे लिंक नजर आएगा जिसमें आपको PDF मिल जाएगा। आप मेरे व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, Instagram पे मेरे साथ जुड़ सकते हैं, वहां भी आपको इस लेक्चर का जो है PDF मिल जाएगा। फीड फॉरवर्ड कंट्रोल और डिटेल में डिस्कस करेंगे हम आने वाले सेशन में कि एंटीसिपेटरी टेकीकार्डिया क्या होता है, right. Then cephalic phase of gastric secretion, cerebellum का मोटर कोऑर्डिनेशन में क्या रोल है, इंसुलिन कैसे सिक्रीट होता है in response to the food in the intestine, right? So all these things we'll be discussing in the next session, central chemoreceptors, peripheral chemoreceptors. ठीक है जी, आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि हर इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। MBBS को लेके बुक्स कौन सी पढ़नी है फर्स्ट ईयर में, इसके लिए अलग से मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। सोशल मीडिया पे अलग-अलग जगहों पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, अगर आप मुझसे जुड़ना चाहें इस नंबर पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। ये मेरे द्वारा लिखी गई किताब है जो नीट एस्पिरेंट्स के लिए है, ठीक है जी। सो मैं आपका अपना Dr Sachin Kapur अब आपसे विदा लेता हूं। अगली बार फिर आपसे मिलेंगे एक पॉजिटिव सोच, एक पॉजिटिव उम्मीद के साथ। Do like and share the lecture. नमस्कार, bye bye, God bless you all. MBBS की पढ़ाई अब बिल्कुल भी कठिन नहीं है। नमस्कार।